ऐसे समझ कि ऐसे दो मैग्नेट हैं, नॉर्थ पोल और ये नॉर्थ ले लो ये साउथ ले लो, तो लाइंस तो ऐसे हैं, किसकी लाइंस? ठीक भाई साहब। अब करते क्या है कि इसमें एक इंसुलेटेड सिलेंडर लेते हैं, ऐसा समझो, क्या लेते हैं, एक इंसुलेटेड सिलेंडर, और इस सिलेंडर को एक टॉर्सनल वायर, ये कहां सुना था? ऐसे में आपने सुना होगा एक टॉर्सनल पेंडुलम, ये वही पेंडुलम है। अब वो पेंडुलम याद कराता हूं, याद कर तूने एस एम में क्या पढ़ा था? तूने पढ़ा होगा एक डिस्क है, इसको अगर ट्विस्ट करो थीटा एंगल से, इस डिस्क को अगर, तो क्या उतना ही थीटा ट्विस्ट वायर में होता है, तो उस वायर में एक रीस्टोरिंग टॉर्क डेवलप होता है। क्या डेवलप होता है? उसकी वैल्यू आती है टॉर्क बराबर minus C theta, where C is the torsional constant of the wire. याद है, भूल गया? किसी भी वायर को ऐसे ट्विस्ट करोगे तो अपने आप में रिस्टोरिंग टॉर्क डेवलप डेवलप करेगा। उसका फॉर्मूला होता है टाउ बराबर minus C theta, where C is the torsional constant of the wire. It is different for every wire, yes और नो? तो हम ऐसा एक वायर ऊपर लगाकर उसमें एक सिलेंडर बांध देते हैं। कौन बांध देते हैं? ऐसे। बोलो क्लियर? अब क्या करते हैं, अब मान लीजिए जिस वायर में करंट लेना है, जिस वायर में करंट, उस वायर के करंट को इस पे से लूप बनाकर ऐसे पास कराते हैं। ये वो वायर है जिसमें करंट निकालना था, ये वो वायर है जिसमें करंट निकालना था, ठीक। तो ऐसे करंट आया, उसको बीच में से यहां से पास करा दिया। ये एक लूप है जो सिलेंडर पे बंधा हुआ है। किस पे बंधा हुआ है? सिलेंडर से ज्यादा कंफ्यूज होता है, सिलेंडर तो एक चीज है जिस किसी पे तो बांधोगे ना लूप, उससे मतलब हमें लूप से मतलब है मेनली। तुम्हें मेरी बात समझ? ठीक। अब सोच इस लूप का मैग्नेटिक मोमेंट किधर है? बेकार रिस्पॉन्स। और मैग्नेटिक फील्ड किधर है? करंट आएगा तो मैग्नेटिक मोमेंट इधर, मैग्नेटिक फील्ड इधर, क्या टॉर्क लगेगा? Torque, torque M cross B. क्या ये सिलेंडर ऐसे घूमेगा? ये सिलेंडर, तुझे मेरी बात समझ आई कि नहीं आई? भाई एम इधर है, बी इधर है, तो क्या एम क्रॉस बी ऊपर है? तो क्या एम क्रॉस बी अगर ऊपर है, नहीं आया। एम क्रॉस बी अगर नहीं आया, नहीं आया, नहीं आया। एम क्रॉस बी अगर ऊपर है तो जाहिर सी बात है ऊपर है, तो ऐसे घुमा ये लूप।
अरे आया कि नहीं आया? तो ऐसे घुमा। अब ये सोच, मैग्नेटिक फील्ड तो इधर ही ऐसे घुमा, पर जब ये घुमा तो सिलेंडर भी घुमा, सिलेंडर घुमा तो वायर ट्विस्ट हुआ। क्या वायर ऐसे टॉर्क लगाएगा? पर क्या एम क्रॉस भी ऐसे टॉर्क लगाएगा? आपको नहीं लगता एक जगह ऐसा आएगा जहां इक्विलिब्रियम आ जाए? असलियत में इस ड्रम पर ऐसे एक निडल लगी होती, तो जैसे ड्रम घूमेगा क्या निडल भी घूमेगी? तो आपको पता पड़ेगा कि कितना एंगल घूमे। इस ड्रम पे क्या लगी होती है? ये वही निडल है जो आपको ऊपर दिखाई देती है, ये वही निडल है जो आपको ऊपर, तो निडल कितनी घूमी दिखता है ना वो। मान लीजिए थीटा घूमी, मान लीजिए वो, अगर वो थीटा घूमी, अगर वो थीटा घूमी तो घूमी, क्या हुआ? अगर वो थीटा घूमी तो सोचो, इसको थोड़ा सा टॉप व्यू से दिखाता हूं आपको, ऐसे ऐसे। अब देख, मान लो कि अगर अपन टॉप व्यू लें, कौन सा व्यू लें? अगर आप ऐसे देख रहे हो, अगर आप हेलो हेलो, अरे गला खराब कराएंगे यार। अगर अपन टॉप व्यू देखें तो ये ऐसे, ठीक। अरे दूसरी लीड लिया, दूसरी नॉर्मल वाली, ये चल ही नहीं रहा है, ये गला खराब हो जाएगा ऐसे। तो ये ऐसे, समझ में आ रहा है कैसे ऐसे दिख रहा है? तो ऐसे लूप, तो वो बेसिकली अगर ऐसे अपन देख रहे हैं इस प्रकार, तो मैग्नेटिक फील्ड तो ऐसे, तो आपका जो एम और बी में एंगल है वो कितना है भाई? ऐसे है ना ये आपका, तो ये एम किधर है? ऊपर, तो ऐसे आया ये, ये एम वेक्टर और ये बी वेक्टर, ये ऐसे है डायग्राम। समझ में आ रहा है तुम्हें यार? अरे नहीं आया। अब ये घूमा ऐसे, एम किसकी तरफ? बी की तरफ, पर इधर वायर उस पर वापस रिस्टोरिंग टॉर्क लगा रहा है। अब देख क्या हुआ, मान लीजिए कि लूप घूमते घूमते ऐसा हो गया और लूप घूम गया थीटा, कितना घूमा? मान लीजिए कि लूप घूमा थीटा, वो जो दूसरा वाला मेरा होल्डर है वो कहाँ है? हेलो, अब आ रही है क्या? तो थीटा घूम गया, कितना घूम गया? जब ये थीटा घूमा तो एम, जब ये थीटा घूम गया तो एम ऐसे हो गया। अब एम और बी में कितना एंगल है इस समय?
एम और बी में कितना एंगल है? तू तो ऐसा समझ कि अपन ने लूप को घुमाया थीटा, किसको? लूप ऐसे था, ये ऐसे एम, तो ऐसे घुमा थीटा, तो क्या वायर कितना ट्विस्ट हुआ? Theta ninety minus theta, wire कितना ट्विस्ट हुआ? अगर ये ऐसे घुमा थीटा तो वायर कितना घुमा? थीटा। जबकि एम और बी में कितना एंगल है? कितना? एम और बी में कितना एंगल है? मैं उसे अल्फा मान रहा हूं। क्यों मैं बता रहा हूं? क्योंकि मैंने इनिशियल सिचुएशन में मैंने एम और बी को नाइंटी डिग्री मान लिया। ऐसा हो ये कोई जरूरी? तो समझना, थीटा है एंगल ऑफ ट्विस्ट। क्या है थीटा? क्या है? ट्विस्ट, जो आपको निडल से दिखाई दे रहा है, जो आपको निडल से दिखाई दे रहा है, ये है एंगल ऑफ ट्विस्ट, ये है एंगल ऑफ, और ये है angle between M and B, ये है एंगल बिटवीन। नहीं आया? अरे आया नहीं आया? बहुत बढ़िया साहब, अच्छी बात, मजा आया। हेलो हेलो, अब सुनो, तो आया angle between M and B. अब सोच के देख, जब इक्विलिब्रियम आ जाएगा, जब क्या आ जाएगा, जब इक्विलिब्रियम आ जाएगा तो एम क्रॉस बी का टॉर्क क्या सी थीटा से बैलेंस होना चाहिए? Torsional torque. अरे यार भाई, जब ये ऐसे घुमा तो एक टॉर्क लग रहा था एम क्रॉस बी का, इसे बैलेंस कौन करेगा भाई? निडल ऐसे यहाँ के इक्विलिब्रियम में आ गई, मतलब किसका टॉर्क बैलेंस हुआ? M cross B is balanced by C theta, M cross B is balanced by, नहीं आया, आया नहीं आया? बहुत बढ़िया साहब, तो लिख दिया एम क्रॉस बी। अब सोचना ध्यान से क्या लिखा, M B sine alpha, M B, क्या सही बोल रहा हूं? एम बी साइन, इधर नीचे लिखता हूं, M B sine alpha equals to, M B sine alpha equals to C theta, M B sine alpha equals to. अच्छा एम क्या चीज है? क्या वो है आई इंटू ए? क्या अगर सेटअप हमने बनाया तो ए हमें पता है, क्या बी हमें पता है? यार हाँ ना बोल, ओ हो हो, तो लिखा गया I A B sine alpha C theta. क्या आई की value I C theta by A B sine alpha. इस पर्टिकुलर सवाल में क्या अल्फा की वैल्यू नाइंटी माइनस थीटा रख सकते हो? तूने एक्सपेरिमेंटली क्या मेजर करा? थीटा।
क्या मेजर करा? क्या वायर तूने यूज लिया है? क्या उसका सी अपने को पहले से पता होगा? क्या सेटअप अपन ने बताया है? क्या एरिया अपने को पता होगा? मैग्नेट्स अपन ने यूज लिए, क्या मैग्नेटिक फील्ड अपने को पता होगी? क्या एक्सपेरिमेंटली अपन ने थीटा नाप लिया? क्या निकल आएगा? आई। ये I value वहां लिखी होती है, ये I value वहां। तुझे मेरी बात समझ, इसमें पर थोड़ा सा ट्विस्ट है, थोड़ा सा क्या ट्विस्ट है ध्यान सुन। I equals to C theta by A B sine alpha. असलियत में रियल सेटअप में, ये पुराने सेटअप थे, रियल सेटअप में थोड़ी सी चेंज होती है चीज, क्या मैं आपको बताता हूं। वो चेंज है, ये जो मैग्नेट्स होती हैं ये हॉर्सशू मैग्नेट्स होती हैं, कंफ्यूज ना हो, इन्हें कहते हैं हॉर्सशू मैग्नेट्स। कौन सी? हॉर्सशू मैग्नेट्स होती है। इनकी खास बात ये होती है कि सिलेंड्रिकल होती है, इस प्रकार कटी हुई, ठीक। और ये नॉर्थ पोल ये साउथ पोल, तो जिसमें मैग्नेटिक फील्ड एग्जिस्ट करती है वो ऐसे होती है, रेडियल। समझ में आ रहा है कैसे होती है, कैसे होती है मैग्नेटिक फील्ड? रेडियल्स, इससे डिफरेंट है। तो रियल सेटअप में ये होता है, इससे फायदा क्या होता है सुनना। अगर तू ऐसे लूप रखे, अगर तू ऐसे लूप रखे, सोच यहां पे लूप है अभी, इस जगह मैग्नेटिक फील्ड किधर है? ऊपर, सॉरी मैग्नेटिक मोमेंट किधर है? पर मैग्नेटिक फील्ड इधर है। एंगल कितना कितना? अब करंट बहा तो ये घूमा, अब करंट बहा तो ये, मान ले कि ये घूम कर ऐसे हो गया। अब एम इधर है पर बी भी तो इधर है, अभी भी एम और बी में एंगल। तो ये रेडियल फील्ड इस प्रकार से होती हैं कि ये इंश्योर करती हैं कि हमेशा एम और बी के बीच का एंगल क्या रहे। तो ओरिजिनल टर्म में ये साइन अल्फा की टर्म, क्योंकि ये टॉर्क हमेशा एम बी साइन अल्फा रहेगा कि एम बी ही रहेगा। यार तुझे मेरी बात समझ, ये रेडियल फील्ड, कैसी फील्ड? इन्हें बोलते हैं रेडियल फील्ड्स। ये रियल सेटअप है। तो radial fields ensures ensures angle between M and B is always is always, अगर ऐसा थीटा नाइंटी नहीं हुआ है, कौन नाइंटी हुआ है? कौन नाइंटी हुआ है? अल्फा। बोल समझ आया? प्राण प्रखेरु, अरे सोच लो। अब क्या करें, बस अब क्या था, M and B is always ninety, ठीक। तो बस फॉर्मूला हो गया M B equals to C theta और I A B equals to C theta. क्या I equals to C by A B theta? क्या C by A B is a constant term for a setup? अब मुझे पता है कि दो डिग्री पर घूमने पर कितना करंट होगा, क्या उस दो डिग्री को कैसे मल्टीप्लाई कर दो, उस दो डिग्री को कैसे मल्टीप्लाई कर दो, और जहां पर दो डिग्री लिखा हुआ है क्या वहां पर कैसे मल्टीप्लाई कर दोगे तो क्या करंट आ जाएगा। यही आपके moving coil galvanometer में वास्तविकता में होता है। पहले बता जो मैं बोला क्या चमका? अरे हाँ ना तो बोलो, कोई कष्ट कोई दिक्कत? एक मिनट सर, जब ये करंट नाप रहा है तो सर आपने तो बोला था कि गैल्वेनोमीटर बहुत कम करंट नापता है, इसलिए नापता है कि अगर आप बहुत बड़ा और मोटा वायर ले लोगे तो क्या इनर्शिया की वजह से हिलेगा ही नहीं, तो आपको सेटअप बहुत लाइट रखना पड़ता है, फ्रिक्शनलेस रखना पड़ता है, वरना जितना हैवी करोगे उतना एरर। इस वजह से इससे ज्यादा करंट बहा। भाई मोटा वायर ले लोगे और थोड़ा थिक वायर ले लोगे, थोड़ा सेटअप हैवी कर लोगे तो ज्यादा करंट बहा पाओगे, पर इनर्शिया की वजह से ये हिलेगा और हिल गया तो रुकेगा नहीं। सोच तू ऐसे एक घंटे बाद इस यार तुझे मेरी बात समझ अरे आई कि नहीं आई? तो बेसिकली सेटअप को बहुत हल्का लेते हैं ताकि ज्यादा लॉसेस, इसलिए ज्यादा करंट मेजर करता। पर क्या करंट ज्यादा मेजर करने के लिए अपने शंट लगा ली थी? क्या लगा ली थी? शंट। तुम्हें मेरी बात समझ, क्या moving coil galvanometer समझ आया है या प्राण प्रखेरु? अब समझ के उतार, जैसे मैंने बोला याद होना चाहिए।